हेलो फ्रेंड, इस वीडियो में हम जानेंगे hydrostatic paradox क्या होता है। बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि paradox क्या होता है। देखो, paradox का मतलब वो होता है जैसे कि कोई भी आप पहले से कोई कंसेप्ट पढ़ के आए हो, जैसे कि मैं कहता हूँ कि force equal to M G होता है, तो वो कहीं पर ऐसी जगह भी होती है जहाँ पर वो लागू नहीं होता है, हम दूसरा ही कंसेप्ट वहाँ पर कंसिडर करते हैं। जैसे कि यहाँ पर भी हो रहा है, हो रहा है, तरह से उसको अपवाद भी बोल सकते हैं, भ्रांति होती है जैसे कि, तो उसे एक तरह से paradox कहते हैं। अब paradox क्यों है वो भी जान लेंगे अभी practical के माध्यम से यहाँ पर, और आपको बिल्कुल अच्छे से यहाँ पर क्लियर भी कर दूंगा कि क्या कैसे paradox हुआ और कैसे यहाँ पर कुछ रूल्स है जो कि यहाँ पर लागू हो रहे हैं, कुछ कंसेप्ट है, पास्कल्स लॉ है जो कि यहाँ पर हम पढ़ने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं द Physics Lab को। आपको कोई भी इस तरीके की कंसेप्ट अगर या फिर कोई वीडियो बनवानी है जिस पर आपको कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स में अपना सजेशन दे सकते हैं। अगर मुझे लगा कि टॉपिक जनरल है और काफ़ी बच्चों को कन्फ्यूजन होता है तो हम कोशिश करेंगे उसको वीडियो के माध्यम से आपके पास लाया जाए और आपको एक्सप्लेन अच्छे से किया जाए। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। यहाँ पर क्या है कि हम क्या कर रहे हैं, एक सेटअप लगा रखा है हमने कि ये तो pressure बताता है। pressure कैसे बताता है, जैसे ही हम इसमें पानी भरेंगे, हम लिक्विड भरेंगे, उसके बाद क्या करेगा, ये pressure बताना शुरू कर देगा कि ये बढ़ना शुरू कर देगा pressure. ठीक है, तो जैसे कि मैं एग्जांपल के लिए यहाँ पर चल देते हैं, मैं क्या कर रहा हूँ, इसमें पानी भर रहा हूँ। तो पानी भर रहा हूँ तो यहाँ पर क्या कर रहे हैं हम, इसको जैसे ही भरते जा रहे हैं वैसे ही pressure भी बढ़ता जा रहा है। हम क्या कर रहे हैं, सबसे पहले ये वाला सेटअप लिया, फिर हम इसको चेंज कर सकते हैं और इसको यहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो पानी जब भर जाएगा तो ये यहाँ पर आकर रुक जाएगा। ठीक है, ये देखो, ये जब भर गया, यहाँ पर इंडिकेटर तक आ चुका है पानी। मान लिया कि ये हाइट हमारी एच है तो यहाँ तक आ चुका है, ये पानी भर चुका है। अब क्या होगा कि अगर मैं चेंज कर देता हूँ तो क्या pressure पे फर्क पड़ेगा? अगर मैं यहाँ पर ये वाले जो शेप है इसको अगर मैं चेंज कर देता हूँ तो क्या pressure पर फर्क पड़ेगा? तो फिर से देख लेते हैं, भर देते हैं तो pressure पर फर्क पड़ रहा है, देखते हैं जल्दी भर गया है और यहाँ पर pressure पर कोई फर्क नहीं पड़ा है, ये उतना ही pressure है। फिर से तीसरी बार देखते हैं, तीसरी बार में देखते हैं कि ये वाला आपकी बार देखो हमने क्या किया, आपकी बार शेप को बिल्कुल ही चेंज कर दिया और इसको पानी से भर रहे हैं, या फिर कोई भी लिक्विड हो सकता है पानी की जगह, लेकिन हम यहाँ पर पानी लेकर चल रहे हैं। तो ये देखो हमने यहाँ पर भी भर दिया, pressure उतना ही आ रहा है। तो आप कहोगे कि बिल्कुल सही बात है, यहाँ पर pressure तो उतना ही आना चाहिए क्योंकि हाइट हमारी जो होती है, सॉरी pressure जो हमारा होता है वो क्या होता है, रो जी एच। एच तो यहाँ पर हाइट होगी, यहाँ से लेकर और यहाँ तक की हाइट होगी, चलो ठीक है, ये तो एच हो गया। जी यहाँ पर क्या हो गया, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, जिसकी वैल्यू 9.81 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होती है, तो वो फिक्स वैल्यू है। ठीक है, रो है तो डेंसिटी कोई भी हम अगर एक लिक्विड लेकर चल रहे हैं, तीनों में एक ही लिक्विड भर रहे हैं, तो रो भी यहाँ पर चेंज नहीं हो रहा, तो pressure बेसिकली चेंज भी नहीं होना चाहिए, बिल्कुल सही बात है। तो आप कहेंगे कि इसमें paradox क्या है फिर, तो paradox मैं बताता हूँ कि है क्या, इसको अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं। तो बेसिकली हमने यहाँ पर तीन शेप ली है जो कि पहले से हमने यहाँ पर practical में भी ली थी। तो हम क्या कर रहे हैं, इसको इक्वली पानी से भर रहे हैं जैसे कि हमने भरा था, ये हमने भर दिया यहाँ तक, इसका जो लेवल है सब में इक्वल कर दिया, एच हाइट तक कर देता हूँ मैं तीनों में। ठीक है, तो यहाँ पर जो हाइट है वो एच कर दी मैंने और तीनों में ही एच है ये।
ये एच है, ये भी एच है और ये भी एच है, एच। इसमें जो पानी ले रहे हैं, देखो सबकी शेप अलग अलग है तो सबका यहाँ पर जो वॉल्यूम है वो अलग अलग है, क्योंकि डेंसिटी सबके लिए सेम है तो m1 यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, इसका जो भार है, सॉरी द्रव्यमान है वो हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें भी मास हमारा क्या हो जाएगा, अलग होगा, तो m2 यहाँ पर हो जाएगा हमारा, m2 लिख देता हूँ मैं, तो ये m2 हो गया हमारा और ये m3 हो जाएगा। तो एक तरह से देखा जाए तो हम यहाँ पर देखकर ही यहाँ पर पता लगा सकते हैं कि m1 जो है वो ज़्यादा है किससे, m2 से, m2 से और m3 सबसे कम है। तो ये मैंने कर दिया, निशान लगा दिया यहाँ पर कि m1 सबसे ज़्यादा है, m2 फिर उससे कम है और m3 यहाँ पर सबसे कम है। अगर मैं g से मल्टीप्लाई कर दूँ, एक कांस्टेंट राशि से मल्टीप्लाई कर दूँ, तो क्या ये बिल्कुल फिक्स है? अभी भी वही रहेगा रिलेशन तो कि m1g सबसे ज़्यादा होगा, m2g उससे कम होगा और m3g सबसे कम होगा। तो क्या इसको मैं f1 मान लेता हूँ, इसको मैं f2 मान लेता हूँ, f3 इसको ये मान लेते हैं, इसको f3 मान लेते हैं। तो देखा जाए तो यहाँ पर जो हमारा जो बेसिकली force लगना चाहिए था, यहाँ पर इसके जो ये वाला बेस है यहाँ पर, ठीक है, इसका बेस जो है सबका area ए मान के चल रहा हूँ मैं, तो इसको ए मान के चल रहा है, ये भी area ए है, ये भी area ए है और ये भी area ए। तो यहाँ पर जो force लगना चाहिए था वो कितना लगना चाहिए था, M F one equal to M one G, F two equal to M two G, F three equal to M three G. तो ये तीन force यहाँ पर लगनी चाहिए, ठीक है, अलग अलग। लेकिन ऐसा नहीं होता है, ऐसा क्यों नहीं हो रहा है वो भी देख लेते हैं। तो ये तो पहली बात होगी कि होना क्या चाहिए था, वो ऐसा होना चाहिए था, लेकिन एक्चुअल में क्या हो रहा है देखो, जैसे कि मैं यहाँ पर बात करता हूँ कि अब हमारी कंडीशन, ये तो फर्स्ट कंडीशन है कि ऐसा होना चाहिए था। सेकंड कंडीशन क्या कह रही है कि अगर मैं pressure देखता हूँ यहाँ पर इसके इस वाले area पर, तो P1 one equal to मेरा कितना होता है, P1 one equal to rho density, G यहाँ पर हमारा हो गया फिक्स, जी ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, और एच यहाँ पर हाइट, एच तक भरा हुआ है तो एच यहाँ पर हाइट। ऐसे ही P2 को देख लेते हैं, P2 equal to rho G H, क्योंकि एच ही हाइट है, ना तो रो चेंज हुआ है ना जी चेंज हुआ है, तो एच भी चेंज नहीं हुआ यहाँ पर। P3 equal to यहाँ पर क्या हो जाएगा, रो जी एच। तो मैं यहाँ पर क्या कह सकता हूँ, एक यहाँ पर एक नई बेसिकली मैं कह सकता हूँ कि P1 बराबर P2 बराबर P3, ऐसा बोल सकता हूँ बिल्कुल। क्या मैं ये कह सकता हूँ कि P1 जो है तीनों बराबर है, तो तीनों तरफ मैं A से मल्टीप्लाई कर देता हूँ। P2 को, P, P2 को भी मैंने A से मल्टीप्लाई कर दिया, P3 को भी मैंने A से मल्टीप्लाई कर दिया।
तो क्या ये तीनों यहाँ पर, ये अगर P1 बराबर P2 बराबर P3 है तो P1A बराबर P2A बराबर P3A भी हो सकता है। बिल्कुल सही है, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं आ रही है। क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ कि P1A जो है, P1 यहाँ पर P2 था और ये P3 था, ये तीनों बराबर ही आए और P1A बराबर किसके बराबर आना चाहिए, F1 के बराबर आना चाहिए। यहाँ पर F1 हट गया है तो मैं F1 लिख देता हूँ, F1 के बराबर आना चाहिए, तो F1 बराबर F2 बराबर F3 आना चाहिए। लेकिन वास्तव में हमारा यहाँ पर क्या था, पहले जो माना था मैंने F1 जो बड़ा था F2 से और F2 बड़ा था F3 से, लेकिन यहाँ पर तो बराबर आ चुके हैं हमारे इस कंसेप्ट से। तो ये ही है paradox कि अभी तक हम मान के चल रहे थे कि जो इसमें लिक्विड है वो जो भरा हुआ है M1 उसी के हिसाब से यहाँ पर force लगना चाहिए, लेकिन वास्तव में लिक्विड के केस में ऐसा नहीं होता है। जो hydrostatic paradox है वो ये कहती है कि जितना pressure यहाँ पर लग रहा है उतना ही यहाँ पर लग रहा है, उतना ही यहाँ पर लग रहा है, और अगर area सेम है तो force भी इस पर भी इक्वल होगा, इस पर भी इक्वल होगा और इस पर भी इक्वल होगा। तो शेप चेंज, जो शेप यहाँ पर चेंज किया मैंने उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, यहाँ पर force तीनों में ही इक्वल आएगा। तो इसका मतलब मैं कह सकता हूँ कि कम लिक्विड लगाकर भी मैं force उतना ही जनरेट कर सकता हूँ। अगर आपको अभी भी दिक्कत है तो मैं इसको देखो एक तरीके से और समझा सकता हूँ। तो अगर इसको प्रैक्टिकली समझा जाए तो ऐसे भी समझ सकते हैं हम। यहाँ पर हमने क्या किया, एक फिक्स, जैसे कि m बराबर एक किलोग्राम ले लिया, हमने फिक्स रख दिया यहाँ पर। अब इसको चेंज नहीं करने वाले हम, हम जो भी चेंज करेंगे इस शेप में चेंज करेंगे। यहाँ पर जो लिक्विड भरते हैं उस शेप के हिसाब से चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं कि जैसे कि हमारा m है और g है, ये हमारा force होना चाहिए, इसके बराबर अगर force आ चुका है तो ये क्या करेगा, यहाँ पर एक हल्का सा झटका देगा और ये लीक होना शुरू हो जाएगा। तो मैं दिखा देता हूँ कैसे क्या होने वाला है यहाँ पर। तो हम क्या करेंगे, इसमें लिक्विड भरेंगे, धीरे धीरे पानी भर रहे हैं यहाँ पर, और जब ये पानी इसके बराबर हो जाएगा तो हमें यहाँ पर महसूस पता लग जाएगा, इंडिकेटर है यहाँ पर, पता लग जाएगा कि इतना पानी आ चुका है, इसके बराबर पानी आ चुका है। जैसे कि एम एक किलोग्राम है तो एक किलोग्राम का पानी यहाँ पर आ चुका है। तो देखो हाइट यहाँ पर बढ़ रही है धीरे धीरे, एच बढ़ रही है यहाँ पर। तो पी बराबर जब रो जी एच हो जाएगा तो देखना है यहाँ पर ये हाइट यहाँ पर जब मैक्सिमम एच पहुँच जाएगी तो उसके बाद यहाँ पर झटका लगने वाला ये लगा, यहाँ पर लीक हो गया था। तो इतना पानी यहाँ तक अगर मैंने भरता हूँ तो वो एक किलोग्राम के बराबर आता है, ठीक है, इतने लेवल तक भरता हूँ तब की बात कर रहा हूँ। तो ऐसे ही अगर मैं शेप को चेंज, तो ऐसे ही अगर मैं शेप को चेंज करता हूँ तो क्या होता है, तो देखो शेप को अगर मैं चेंज कर रहा हूँ तो पानी फिर से भरते हैं, पानी अब की बार पहले वाली जो शेप थी उससे कम आएगा, तो हमारा जो लिक्विड है उसकी हाइट यहाँ पर बढ़ रही है धीरे धीरे, और देखो अचानक लीक कर गया, इसका मतलब कि एक किलोग्राम के बराबर यहाँ पर पानी मैंने भर दिया, सॉरी एक किलोग्राम के बराबर यहाँ पर मैंने force जनरेट कर दिया इसके जो बॉटम है, नीचे वाला है, ठीक है, हिस्सा वहाँ पर। ऐसे ही अगर तीसरी शेप लेता हूँ, तीसरी शेप के लिए भी सेम ही आएगा, उसमें भी कोई चेंज नहीं होगा। यहाँ पर मुझे पानी तो कम भरना पड़ रहा है, लेकिन मैं force यहाँ पर एक किलोग्राम का ही जनरेट कर पा रहा हूँ इसके पैंदे पर, ठीक है, इसके बॉटम पर। तो एक तरह से कितना बहुत कम पानी लगाकर भी मैं एक किलोग्राम force यहाँ पर जनरेट कर सकता हूँ और पास्कल लॉ भी इसी कंसेप्ट पे काम करता है। तो आई होप आपको अच्छे अच्छे से समझ में आया होगा कि मैं यहाँ पर क्या कहना चाहता था, क्या paradox है, क्या force है। force कम लिक्विड में भी हम बहुत ज़्यादा force क्रिएट कर सकते हैं यहाँ पर, और कैसे कर सकते हैं वो भी हमें पता लग चुका है। तो ये ही थी हाइड्रो hydrostatic paradox, जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग भी थी। इसके पीछे का कंसेप्ट भी हमने समझ लिया है। अगर आपको समझ में आया होगा तो लाइक्स और सब्सक्राइब जरूर करें और ऐसी ही मज़ेदार वीडियो को देखने के लिए चैनल से जुड़े रहें। धन्यवाद।